हाय फ्रेंड्स, हलवाई जैसी टेस्टी यमी Parwal ki mithai बनाने के लिए हमने लिया है Parwal आधा किलो। थोड़े बड़े साइज़ की Parwal लें। अब इस Parwal को पीलर की सहायता से पील कर लें। वैसे आप चाकू से भी पील कर सकते हैं, बस ध्यान रहे Parwal का ग्रीन पार्ट नहीं रहना चाहिए। ग्रीन पार्ट को कम्प्लीटली रिमूव कर दे जैसे हमने किया है। इसी तरह सारे Parwal को पील कर दे और वॉश कर लें। देखिए हमने सारे Parwal को पील करके वॉश कर लिया है। अब एक चाकू लें, चाकू की सहायता से Parwal में कट लगाएं। ध्यान रहे ऊपर और नीचे का पार्ट कट नहीं होना चाहिए। ऊपर का पार्ट और नीचे का पार्ट को थोड़ा सा छोड़ के Parwal में इस तरह से कट लगाएं। कट लगाने के बाद इसे धीरे-धीरे हल्के हाथों से बीज निकालते जाएं। ध्यान रहे Parwal काफ़ी डेलिकेट हो चुका है क्योंकि इसका बाहर का पार्ट हमने निकाल दिया है, इसलिए थोड़ा धीरे-धीरे करें क्योंकि अगर आप ज़ोर से निकालेंगे तो फिर हो सकता है Parwal टूट जाए। इसलिए हल्के हाथों से ही इस तरह से धीरे-धीरे बीज को निकालें। देखिए हमने किस तरह से सारे बीजों को निकाल लिया है। आप अगर बीज निकालने के लिए फोक का भी यूज़ कर सकते हैं और चम्मच के पीछे के पार्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। अब अगर आपसे इस तरह से Parwal के बीज ना निकले तो कोई भी फोक ले या फिर चम्मच के पीछे की सहायता से Parwal के बीज को निकाल लें। बस ध्यान इतना रखना है कि Parwal कटे नहीं। देखिए बिना कटे हमने कितनी अच्छी तरह से बीज को निकाला है। अब देखिए हम फोक की सहायता से भी इस तरह से Parwal के बीज को निकाल सकते हैं। फोक या चम्मच के पीछे से आप Parwal के बीज को निकाल सकते हैं। देखिए इसी तरह से सारे के सारे Parwal के बीज को निकाल ले। देखिए ऊपर नीचे का हिस्सा नहीं कटा है, सिर्फ बीज का हिस्सा कटा है और सारे बीज को हमने निकाल लिया है। आप किसी भी पैन में पानी गरम करें और उसमें डाल दें सारे के सारे Parwal. अब इसमें हम डालेंगे baking powder एक pinch. वो इसलिए क्योंकि इससे Parwal का कलर बहुत ही अच्छा लाइट ग्रीन आएगा। इसमें आपको किसी भी तरह के कलर की ज़रूरत नहीं है। बिना किसी तरह के कलर डाले आप बाज़ार जैसा टेस्टी अच्छा दिखने वाला Parwal का मिठाई घर पे ही बना सकते हैं। आपको बाज़ार के केमिकल वाले Parwal के मिठाई खाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए Parwal का कलर कितना सुंदर हो गया है, बिल्कुल लाइट ग्रीन जैसे बाज़ार में मिलता है और हमने किसी भी तरह का कलर भी नहीं डाला है। देखिए बिना कलर डाले केमिकल फ्री Parwal ki mithai हम कितनी आसानी से बना सकते हैं।
दो तीन मिनट इसी तरह पानी में उबलने के बाद गैस बंद करके इस Parwal को निकाल लें। पानी थोड़ा हटा हटा के। अगर एक्स्ट्रा पानी थोड़ा बहुत आ भी जाता है प्लेट में तो आप उसे ड्रेन कर लें। अब हम चाशनी की तैयारी करेंगे। चाशनी के लिए हमने लिया है दो cup चीनी और दो cup पानी। जितना चीनी लिया है उतना ही पानी लिया है। हमें एक तार की चाशनी जैसे बनानी है। जब चाशनी में इस तरह से उबाल आ जाए तो इसमें हम उबले हुए Parwal डाल देंगे और वो चाशनी के साथ ही पाँच मिनट के लिए पकेगा। ज़्यादा देर ना पकाएं, सिर्फ पाँच मिनट ही काफ़ी है, क्योंकि हमने ऑलरेडी Parwal को baking powder में उबाल लिया है ना, इसीलिए Parwal काफ़ी हद तक पक चुका है। इसलिए बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पाँच मिनट के लिए ही इसे चाशनी में पकाएं ताकि ये चाशनी का मिठास को एब्जॉर्ब कर ले, पूरी तरह से मीठा हो जाए। देखिए कितना अच्छा लग रहा है हमारा Parwal. अब पाँच मिनट के लिए उबलने के बाद इसे ठंडा होने के लिए दो तीन मिनट के लिए छोड़ दें। अब चलिए हम बनाते हैं मावा। मावे के लिए हमने लिया है डेढ़ लीटर दूध। डेढ़ लीटर दूध को लगातार चलाते हुए पकाएं। लगातार चलाते हुए पकाने के बाद मावा देखिए इस तरह से गाढ़ा बन जाएगा। वैसे आप बाज़ार का भी मावा ले सकते हैं, पर घर के बने मावे की बात ही अलग है। अब इस मावे के लिए में मिलाने के लिए हमने लिया है दस पंद्रह इलायची। इस तरह से इलायची को छीलकर मिक्सर ग्राइंडर में डालें और साथ ही साथ डालें चीनी। चीनी आप अपने मिठास जैसा भी आपको मीठा पसंद हो उसके अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। हमने चार चम्मच चीनी लिया है मावे को मीठा करने के लिए। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, पर चाशनी में ऑलरेडी बहुत मिठास होती है तो हमें बहुत ज़्यादा चीनी की ज़रूरत नहीं होती है। इसे अच्छी तरह से मिक्सर ग्राइंडर में पीस लें और इसमें मिक्स कर दें मावा। अगर आपने बाज़ार का भी मावा लिया हो तो कोई बात नहीं, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बस इतना ही है कि घर का मावा ज़्यादा टेस्टी लगता है और घर का बना होता है, बस इतना ही। अब इस चीनी के पाउडर को मावे के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लें। इसमें चीनी की मिठास और इलायची की खुशबू दोनों ही मिक्स हो जाएगी। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब Parwal को निकाल लें और चाशनी को ड्रेन कर लें। इसके बाद इस मावे को Parwal में हमें भरना है। देखिए इस तरह से ध्यान से धीरे-धीरे Parwal में मावा भरते जाएं।
भर भर के ऊपर तक भरें। जितना मावा आप फिल कर सकते हैं उतना मावा फिल करें, क्योंकि तभी तो बाज़ार जैसा लुक आएगा आपके Parwal के मिठाई का। देखिए इस तरह हमने भर भर के मावा उसमें पूरी तरह से फिल कर दिया है। अगर आप चाहें तो ऊपर नीचे का पार्ट अब कट कर सकते हैं। हमने पहले कट नहीं किया था ताकि Parwal टूटे नहीं, ऊपर नीचे से जुड़ा रहे, इसीलिए। देखिए इस तरह से हमने भर भर के मावा भर दिया है। अब इस Parwal के मिठाई को थोड़ी देर के लिए, आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दें और सर्व करें। जिन्हें Parwal पसंद नहीं होगा उन्हें भी Parwal ki mithai चाव से खाने के लिए दोबारा आपसे मांगेंगे। इसलिए इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं और प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब।